नमस्कार दोस्तों, ईश्वर सदैव आपका भला करे और आपकी झोलियाँ ईश्वर के आशीर्वाद से, उसकी दया से, उसकी रहमतों से हमेशा भरी रहे। तो दोस्तों, नवरात्रि के पावन दिनों में आज बात करेंगे तीसरी माता, जिनका नाम है चंद्रघंटा। नवरात्रि के तीसरे दिन माना जाता है कि यदि आप देवी चंद्रघंटा की आराधना करते हैं, चंद्रघंटा स्वरूप जो कि माता पार्वती का ही एक रूप है, यदि आप उसकी आराधना करते हैं, माँ का पूजन करते हैं, तो आपकी बहुत सारी जो मनोकामनाएं हैं वो माता के इस रूप के ध्यान करने से ही पूरी हो जाती हैं। जो देवी चंद्रघंटा का स्वरूप है वो बहुत ही विशेष होता है। देखिए, जो पंचांग के अनुसार यदि बात की जाए तो 19 अक्टूबर 2020 को अश्विन मास की शुक्ल पक्ष की जो तृतीया तिथि है उसमें शारदीय नवरात्र का जो तीसरा दिन है उस दिन माता चंद्रघंटा की पूजा होती है। और चंद्रघंटा माने ही असुरों का संहार किया था और पृथ्वी पे धर्म की रक्षा के लिए उन्होंने अवतार लिया था और ये माँ दुर्गा का एक विशेष स्वरूप होता है। माता के मस्तक पे अगर आप देखें इनके स्वरूप को तो माता चंद्रघंटा के मस्तिष्क पर घंटे के एक आकार का एक आधा चंद्र है, इसलिए इन्हें maa chandraghanta कहा जाता है। माँ चंद्रघंटा का रंग रूप स्वर्ण के समान है। माँ चंद्रघंटा देवी के दस हाथ हैं, इनके हाथों में शस्त्र अस्त्र विभूषित हैं और माँ चंद्रघंटा की जो सवारी है वो सिंह की सवारी है। अब ये प्रश्न उठता है कि माता की जो पूजा है उसका क्या महत्व है। मान्यता है कि जो भी व्यक्ति नवरात्रि में माँ चंद्रघंटा की पूजा विधि पूर्वक करता है उसको अलौकिक ज्ञान की प्राप्ति होती है। वहीं माँ चंद्रघंटा की पूजा और उपासना से साहस, आपके बल में, आत्म बल में आपकी वृद्धि होती है, हर प्रकार के भयों से मुक्ति होती है। और माँ चंद्रघंटा की पूजा करने से सौम्यता और विनम्रता में भी वृद्धि होती है। विधि पूर्वक पूजा करने से माँ अपने भक्तों को आशीर्वाद प्रदान करती हैं। माँ चंद्रघंटा की जो पूजा है उससे व्यक्ति को रोगों से भी मुक्ति मिलती है। ये दिन जो होता है ये माता चंद्रघंटा की सेवा का होता है। माँ को आप केसर या केवड़े के जल से स्नान कराएं, उसके बाद माता को सुनहरे रंग के वस्त्र अर्पित करें, माँ को पीले रंग के गुलाब की माला चढ़ाएं, या अगर आपको कोई भी गुलाब ना मिले तो पीले रंग का कोई भी पुष्प चढ़ाएं। इसके बाद आप मिष्ठान या पंचामृत और मिश्री का भोग माता को अवश्य लगाएं।
यदि मंत्र की बात की जाए तो माँ चंद्रघंटा का जो विशेष मंत्र है वो ये है कि या देवी सर्वभूतेषु माँ चंद्रघंटा रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। तो जो भी व्यक्ति माता चंद्रघंटा की आराधना करना चाहते हैं वो इस मंत्र को कम से कम दस माला से ग्यारह माला इसका जाप अवश्य करें और उसके बाद पूरे नवरात्र इस, आप कह सकते हैं इस मंत्र का कम से कम एक से दो माला जाप अवश्य करें, माता का पूजन करें। और जब आप माता के किसी विशेष स्वरूप का, कहते हैं ना कि क्यों जब माता सब एक ही है तो हम क्यों अलग-अलग नाम से पुकारते हैं। देखिए, माता की जो शक्तियां हैं वो अलग-अलग रूपों में, अलग-अलग शक्तियों के रूप में दिखाई देती हैं। और माना जाता है कि हम जिस भी स्वरूप की आराधना करते हैं उसके बहुत सारे गुण हमारे अंदर आ जाते हैं। जैसे कि बहुत लोग काली जी की आराधना करते हैं तो माना जाता है कि काली माँ जो हैं वो व्यक्ति के साहस में वृद्धि करती है। यदि व्यक्ति रोगों से घिरा है, शत्रुओं से घिरा है और यदि आप माँ काली की उपासना करते हैं तो आप अपने शत्रुओं पर विजय प्राप्त करने के लिए आपके अंदर साहस और उत्साह बढ़ जाता है। लेकिन ये नहीं कि आप रौद्र रूप धारण कर लेंगे, क्योंकि माँ है वो माँ है और माँ का जो स्वरूप होता है वो कोमल होता है। माँ का हृदय कोमल होता है। भले माँ का स्वरूप दिखने में बाहर से आपको कठोर दिख रहा है, लेकिन उनका हृदय जो है वो बहुत ही कोमल है, बहुत ही कोमल है। तो आप संघर्षों से लड़ लेंगे, आराम से आप मुश्किलों से बाहर आ जाएंगे, लेकिन जो आपका स्वभाव है वो भी धीरे-धीरे विनम्र होने लगेगा। और यही बात हर माता के जो अलग-अलग स्वरूप है वो दिखाती हैं और अलग-अलग स्वरूप की जो महत्वता है वो इसी चीज़ को बताती है। और हम जिस स्वरूप की पूजा करते हैं, जिस चीज़ के प्रति समर्पित होकर पूजा करते हैं, उसकी जो प्राप्ति है वो माता के उस स्वरूप से हमें जल्दी मिलने लगती है। और जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि यदि आप ज्ञान की आकांक्षा रखते हैं, जीवन में सुख समृद्धि की आकांक्षा रखते हैं, तो आप माता चंद्रघंटा की आराधना करें। इससे आपका तेज तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, ज्ञान की भी वृद्धि आपके जीवन में होगी। देखिए, ये भी कहा जाता है कि जो भी व्यक्ति माता चंद्रघंटा की आराधना करता है उसके अंदर वीरता, निर्भयता के साथ साथ सौम्यता और विनम्रता का भी विकास होता है। तो देवी का जो ये स्वरूप है बड़ा ही कल्याणकारी है, क्योंकि जो maa chandraghanta है वो व्यक्ति के मन पर स्वामित्व रखती हैं। और आपने जैसे मैंने पहले भी बताया कि चूंकि चंद्रमा का जो स्वरूप है वो माता के मस्तिष्क पे बना हुआ है, इसलिए ही इन देवी को चंद्रघंटा कहा जाता है। और माता चंद्रघंटा की जब हम पूजा करते हैं तो हमारे जो डर होता है अंदर वो भी ख़त्म होता है और जातक जो होता है वो निर्भय बन जाता है। अब एक विशेष कथा जो माता चंद्रघंटा से जुड़ी हुई है उसके बारे में बताऊंगी। धार्मिक ग्रंथों में इनसे जुड़ी पौराणिक कथा की बात करें तो प्राचीन समय में देवताओं और असुरों के बीच लंबे समय तक युद्ध चला। असुरों का स्वामी महिषासुर था और देवताओं के स्वामी इंद्र थे। महिषासुर ने देवताओं पर विजय प्राप्त कर इंद्र का सिंहासन हासिल कर लिया और स्वर्ग लोक पर राज करने लगा। इसे देखकर सभी देवतागण परेशान हो गए और इस समस्या से निकलने का उपाय जानने के लिए त्रिदेव ब्रह्मा, विष्णु और महेश के पास गए। देवताओं ने बताया कि महिषासुर ने इंद्र, चंद्र, सूर्य, वायु, अनंत देवताओं के सभी अधिकार छीन लिए हैं और उन्हें बंधक बनाकर स्वर्गलोक का राजा बन गया है। देवताओं ने बताया कि महिषासुर के अत्याचार की वजह से सभी देवताओं ने स्वर्गलोक को छोड़ दिया है और जितने भी देवता हैं वो उनकी वजह से अब पृथ्वी पर विचरण कर रहे हैं और स्वर्ग में उनके लिए अब कोई भी जगह नहीं है। यह सुनकर ब्रह्मा, विष्णु और भगवान शंकर को बहुत गुस्सा आया। तीनों देव के गुस्से की कोई सीमा नहीं रही और गुस्से की वजह से तीनों के मुख से ऊर्जा उत्पन्न हुई और देवगणों के शरीर से निकली ऊर्जा भी उस ऊर्जा से जाकर मिल गई और ये ऊर्जा दशों दिशाओं में व्याप्त होने लगी। तभी वहाँ एक देवी का अवतार हुआ। भगवान शंकर ने देवी को त्रिशूल, भगवान विष्णु ने चंक चक्र प्रदान किए। इस प्रकार अन्य देवी देवताओं ने भी माता के हाथों में अस्त्र शस्त्र सजा दिए। इंद्र ने अपना वज्र, ऐरावत हाथी से उतर के एक घंटा दिया, सूर्य ने अपना तेज और तलवार दिया और सवारी के लिए शेर दिया और तभी से उनका नाम चंद्रघंटा पड़ गया। अब देवी ने महिषासुर से युद्ध करने के लिए पूरी तरह से तैयार थी। उनका विशालकाय रूप देखकर महिषासुर ये समझ गया कि अब उसका काल आ गया है। महिषासुर ने अपनी सेना को देवी पर हमला करने के लिए कहा। अन्य दैत्य और दानवों के दल भी युद्ध में कूद पड़े, लेकिन देवी ने एक ही झटके में दानवों का संहार कर दिया। इस युद्ध में महिषासुर तो मारा ही गया, साथ में अन्य बड़े दानवों और राक्षसों का भी संहार माँ के हाथों हो गया। इस तरह से माँ ने सभी देवताओं को असुरों से मुक्ति दिलाई। यदि हम ज्योतिष की बात करें तो देखिए, इस दिन यदि आप कुछ विशेष उपाय करते हैं तो उसको आपका बहुत ज़्यादा आपको फल मिलता है। देखिए, विशेष रूप से आप पीले फूल इस दिन ज़रूर चढ़ाएं माँ को, और आप इस दिन आप माँ को भोग के स्वरूप में मिश्री के साथ साथ यदि आप दो लौंग और दो इलायची का जोड़ा भी चढ़ाते हैं देवी माँ को तो बहुत ही शुभ माना जाता है। साथ ही साथ इस दिन यदि आप देवी जो चंद्रघंटा है इनका जो स्वरूप है इसके साथ साथ आप एक विशेष मंत्र का भी जप कर सकते हैं जो इस तरह है: दारिद्र्य दुख भयहारिणी का तो धन्या सर्वोपकार करणाय सदा दारचिता। यदि आप इस मंत्र का 108 बार जाप करते हैं तो भी आपकी बहुत सारी आर्थिक समस्याओं को, क्योंकि दुख और दरिद्रता को दूर करने वाला मंत्र है, इससे भी आपको मुक्ति मिलेगी। और देखिए, माना जाता है कि यदि आपकी भावना सच्ची है तो आप जप करें। जितना ज़्यादा आप जप करेंगे ना, जप का प्रभाव जो होता है वो मनुष्य के शरीर पे बहुत सकारात्मक होता है।
तो आप अगर इस समय कुछ भी नहीं कर सकते आप, तो आप दुम, जो दुर्गा जी का विशेष बीज मंत्र है, इसके बारे में मैंने एक सेपरेट वीडियो भी बना रखा है। आप इस जो दुम बीज मंत्र है इसका कम से कम ग्यारह माला जाप आप पूरे नवरात्र करें, आपको अद्भुत लाभ मिलेगा और वो आपको स्वयं अपने जीवन में दृष्टिगोचर होता हुआ दिखाई देगा। तो दोस्तों आशा करती हूँ आपको हमारी आज की दी हुई जानकारी पसंद आई होगी। ऐसे ही रोचक जानकारियों के लिए कृपया आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें। तो फिर मिलते हैं, तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।